आप में से कितने लोग हैं जो बहुत एक्साइटेड हैं आज के सेशन को ले करके तो अब मैं जैसे ही आपको नाम बताऊंगा उनका जो हमारे आज की गेस्ट हैं तो आपका जो एक्साइटमेंट लेवल है वो और भड़ जाएगा यह बताने से पहले कि गेस्ट कौन है मैं आपको थोड़ा सा बताता हूँ यूटीव के बारे में यूटीव में क्या है कि पूरे वल्ड की अगर बात करी जाए तो करोडों चैनल्स हैं जो अलग-अलग जानल्स में हैं अलग-अलग categories में हैं उसमें से दो बड़ी categories है motivation और education पूरे world में जो world का number one motivation channel है वो मेरा है और जो world का number one education channel है किसी independent creator का वो उनका है जो कि हमारे guest है उनके 17 million से ज़्यादा subscribers है Please give an energetic and warm welcome to the one and only answer चाहँ चाहँ जी कैसे है आप इससे पहले कि ओडियन्स आप से कुछ पूछे या इंट्राइक करें मेरे माइंड में एक क्वेश्चन है आपके लिए जी जो बच्चे है वो आपके इतने दिवाने क्यों है इतने पागल क्यों है आपके पीछे मतलब मेरे कमेंट सेक्शन में भरा पढ़ाता खान सर कम आएंगे मतलब ऐसा क्या जादू कर दिया आपने बच्चों के ओपर यह सवाल हम आपसे भी पूछते हैं हमारे भी इतना कमेंट है इतना मेरे तो ओफिस में लोग चले आएंगी सर कभ जा रहे हैं क्योंके उम्टों का तो एग्जेक्ट है वोई पढ़ाना है हम लोग का में है कि बच्चों को ज़रूवत रहती है कि अगर लड़का पढ़ने आए उसके मन में कोई डाउट नर आजा हम उसको कहते हैं कि हम तुम्हें पढ़ा रहे हैं दूम है तो भूल के दिखाओ याद कर नहीं हूँ प्लास आप जिस प्राइस पॉइंट पर पढ़ा रहे हैं आइ थिंग वो सबसे कम है वो बहुत ही कम है है और कुछन सर्फ सर यह जो का कुल्चर है यह हमारा इंडियान केल्चर नहीं है हमारा इंडियान कंचर गुरु दक शिना है उस ही ताप से ओस अट्रिए थाक्ष्यभ्ती है उसे सही है इतना तो हम देखके कामरा हुम रहा तो हम कन्फूज हो गए बापरे तो हम एक ही दिन में वीडियो शूट किया पढ़ाने वाला टॉपिक था हमको उसके बाद कभी वीडियो नहीं छे साथ वीडियो एक ही बार सूट कर लिए और एक जो थे जिनका कैमरा वगरा तो में पास कैमरे भी नहीं थे उस ताइम और कैमरा था था तो छे महीना इसी में लग गया जो पॉइंच जाएगा तो उनके कैमरे से सुट किये उन्होंने कोई चार्ज लिया उसके बाद अम छोड़ी दिये लोगड़न लगा तब हमके आप कैसे पढ़ाएंगे तो एक दिन दो दिन करते करते अचानक लंब हो गया तब हमको लगए याद है कि हो मेरा एक चैनल भी है वहाँ पर तूस समय उस पर लगभग 30,000 सब्सक्राइबर हो चुके थे तो जैसे लोगड़न लगए तो उस पर अंग्रेजों ने एक चाल चला था कि भारत को हम फिजिकली गुलाम रखेंगे सो दोस साल मेंटली हजार साल कर देंगे उन्होंने पढ़ाई का मॉडल चेंज कर दिया उन्होंने ऐसा डिजाइन किया कि यह टीचर की रिस्पॉंसबिल्टी है वो पढ़ा के चला जाए टी हम कर यह तुम्हा डाउट बचेगा तब न पूछेगा तुम डाउट यहापने कोंफिटेंस नेक्स लेवल है का अंसर का मानना पड़ेगा और शायद यही बज़े इनकी जो ग्रोथ है उसका किसी ने शायद सपने भे भी नहीं सोचा होगा कि पिछले दो साल के अंदर अंदर जो आपके चैनल की ग्रोथ हुई है जैसे आप खुद ही बता रहे हैं कि ल कोड़े से सेंसिटिव हैं जिसके ओपर बात करने की हिम्मत I think बहुत ही कम लोगों में है तो आपको कभी यह नहीं लगता है कि कहीं ज्यादा तो नहीं हो रहा है इसको थोड़ा रोक देते हैं थोड़ा कम कर देते क्योंकि कोई लाइन ही नहीं है वैसे तो बोलने को तो आ और मैंने यूट्यूब पर देखा कुछ वीडियोज में कि आपका जो इंसिट्यूट है वहां पर आज से कुछ साल पहले कुछ बम गिरे थे कुछ तो बहुत सॉलीड जगा गिरा था फटा नहीं हो मतलब आपके आसपस बम को भी पता है कि टीचर की इज़त किया जाता है मैं समझ्ज पारहा हूं कि यह आपके अंदर आटिट्व ने कहां से आ रहा है क्योंकि आप बचपन से ही फॉर्ज में जाना चाते तहे तो आप जग के मैदान में ही खड़े हैं एक तरीके से बस फ़र्क यह है कि आपके हाथ में हर्तियार ना हो गरा है जान जा सकती है, कलम से बहुत ताकत होता है, सिक्षा एक ऐसा अथियार है, हर कूरितियों से लड़ सकता है, हर तरह की समस्याओं से, और यह एक ऐसा अथियार है, मेटल डिटेक्टर में भी नहीं पकड़ाता है मेरे खुस्चन यह है कि अभी प्राइवेट और गनाइजेसंस में पीटिने का पनिस्मेंट का यह सिस्टम जो है खातम हो गया है, हम आपके वीडियो में देखे हैं सर का आप एक बड़ा सा रोल रखे रहते हैं, है पुलिस वाला लाठी है, और स्टेज पे बुला के बच्चों को उसी से धुनाई सुरू कर देते हैं, मस्त एकदम से, है ना, तो सरी मतलब की बच्चे मतलब की डरते नहीं आपसे और इस तरीक से कैसे कैसे कनेक्टेड हैं आपसे, है ना, और एक और कोस्टन सर, यू पीस और करो कुरा चुरा कंप्लीट करो यe और ख्यू और सभस ने हूए तो अच्छा टालंग society आपकदמצार यूएं ने इस चाहिक OSU लेकिनुवां के सफीवां रह का बच्पित्वोस्ट、 केम बच्ए सब्स्टी करोड़का पूरड़कोळष बच्या दर के वाटिन है आपके अंदर एक थोड़ा सा डर रहे ना तो डर के भागिये मत एक ऐसा डर जिसको आप लगे कि नहीं ने थोड़ा सा और करने की जरूवत है फिर तो यह हम इसको क्रॉस कर जाएंगे तो लड़कों के अंदर यह डर बनाना भी ज़रूरी रहता है और यही बात यूपी एस जो आपने बोला बहुत सारे लड़के वेट कर रहे हैं UPSC क्योंकि 2.5 लाग फीस सारे लोग एफर्ट नहीं कर सकते हैं और हमारा वही रहता ही हम तो जादे तर हमारी स्टूडेंट देगे तो किसी के रिक्सा वला सबजी यही लोग इनको तो रही लग पास पूरी संपत यह जो डंडे वाली बात इनोंने कहीं यह सच है मतलब आप सच में रखते हो और मारते हो हमारते हो कि मनला अगर कोई लड़की चेड़ता है या इसा कोई बी उल्टा बी उल्टा करना है कुछ भी गलती करेंगे तो पिताएंगे वह यहां पर यहां पर ऑन कैमरा जैसा भी कुछ भी पिताना तो उनको फिक्स है एक थो कोई मतलब बीधायक जी थे उनके लड़का को पिट दिया तो चलाय बल लेके अपना माँ पे उसने घर पे नहीं बताया था कि सर ने पिता है बस बोल दिया कोचिंग में पिता है बात में पता चला हम पिते हैं तो उसके पिता अधरे नहीं लगता है बाकी अफसार से पुछी है आज के सेशन से पहले कोई डर नहीं था लेकिन अब मुझे इनकी डंडे वाली कानिया सुन करके डर लग रहा है कि कहीं मैंने गल्ती से कुछ बोल दिया और इन्होंने कहीं पीछे कुछ रखा हुआ है और यहीं आ करके अगर इन्होंने मेरी पिटाई कर दी तो बहुत बुरा हो जाएगा तो इसलिए हमको थोड़ा डर लग रहा है आपकी डेली किते गंटे क्लासे सुती है शे साथ गंटे अभी भी कुदी करते हो आप हमारे स्टाप परिशान रहते हैं हम देड दो बज़ सोते हैं सुबज बज़ हो तरन छोगा तो जचशाओ का दन याड़ा रहता है है वे लिःगल मसादी बांड है तो आप हमारे साथ तै को यह तर अगराता है हम को ड़ंको सächआ अःगे टो निवी पर दिन देडिये तो कोई सोय धोड़ी रहे हैं परिशान रहता दिण में सोते हैं हो नहीं क I would like to say, sir, thank you so much to you and to your team कि आपने मुझे यहाने का मौका दिया and sir, अब तक मैंने आपको सिर्फोन या लैपटोप में देखा है दोनों को आज फिर्स टाइम लाइफ देख रही हूँ, तो बहुत अच्छा लग रहा है तो मेरा कोशन यह है, sir, आप से कि यह बज़्दे कीनि आपको आफे कर देखे दूसरे से सला लेने से पहले, एक भार खुद उस पे रिसर्च कर लेना चाहिए ताकि आप सामने वाला क्या सला दे रहा है आपको समझ में आना चाहिए आपकर। इसा नहीं, कई बार ऐसे होते हैं, कि दूसरे बाले को एक्सपिरियंस होता है, तो अगर आपको पहले से आइडिया है, उसके बारे में आप बहतरीन भंग से रिसर्च की हैं, कि क्या इसमें प्लस पोइंट है, क्या निगेटिव है, उसके बाद आप किसी से सला लेने पहले आपको आरेंडी करना पड़ता है, और जिन्दगी हो या गाड़ी, जीतेगा वही जो टाइम पे गियर चेंज कर रहा है, तो डिसीजन चेंज करना बहुत जादे गलप नहीं है, उसके बहुत अच्छी बात कही है, और मैं इसी बात पे थोड़ा सा और आड़न करू रहा है, उससे फर्क नहीं पड़ना चाहिए, डिपेंडी है करता है कि वो जो बोल रहा है, उसका बेसिस क्या है, क्या वो किसी नॉलिज या एक्स्पिरेंस के बेसि पे बोल रहा है, ऐसे ही कुछ भी बोल रहा है, तो फिर उसकी बात पे ध्यान क्यों दे रहे हूँ, अग प्रोक्रास्टिनेशन एंड लेजिनेस अगर आप पांच मिनट भी थोड़ा सा लूच पड़े ना थोड़ा सा कमर सीधा कर लेते हैं दो घंटा बरबात कर दिया अपको हाभी मत होने दीजेगा उसको अपने उपर प्रोक्रास्टिनेशन को तोड़ने का एक ही तरीका है सबसे छोटे लेवल पर ले आगर कि उस गोल को तोड़ दो यानि वो गोल बहुत बढ़ा है उसको ब्रेकडाउन करो उसके सबसे पहले स्टेप पे आजो कि उसको अचीव करने का सबसे पहला स्टेप क्या है जैसे गाड़ी चलाना सीखना है, उसको सबसे पहला स्टेप क्या है, अगर घर में कोई नहीं है सिखाने वाला या सिखाने वाली, तो बाहर जा करके जो गाड़ी का driving school है, उदर जा करके पैसे दे दो, अब फस गए ना, तो फसा दो अपने आपको, दिमाग ये लगाओ कि अ चोटे चोटे लेवल पर break down करके उसको कर दो, that is number one, और जैसे करना शुरू करते हो, कोशिश करो कि उसको जब तक क्या आप सही से नहीं कर लेते हो, उसको छोड़ना नहीं है, तो आपकी laziness भी खतम हो जाएगी, कई लोगों तो हमने तेका है, जो सबता में कुछ भी नहीं करता हो, भी संडे को आराम कर रहा है, वैसे कहा भी जाता है, कि अगर कोई काम आपको करवाना है, तो ऐसे किसी इंसान को दो, जो बिजी है, ऐसे आदमी को मद दो जो खाली है, यह परफेक्ट लिगया, किसी को भी आप दिखेगा, जिसको आप करते हैं कि, मतलब ठीक ठाक आराम करना चाइज है, कभी नहीं, आखरी सांस तक, तो यह पर सब ही हिंदी हमा पूछते हैं, इंगलिष में पूछते हैं मोचपूरी में पूछ ओछ रखेँ जो छोंगे तो अगर तार्गेट नहीं को मकंतने हैं, तो अगर टार्गेट्स कंप्लीट भी रोला, तो फिर इसा इरिटेशन या फिर एंजाइटी या फिर कियो और करना है या फिर अभी नहीं हुआ उच्वेश हमेशा रहला तो वह कम करना जाए दिए टार्गेट्स को ना हम लोगो एक अपने हिसाब से पहले फिट करना चाहिए ऐसा नहीं कि दूसरे किसी इंसान को देखके अम टार्गेट्स कर ले कोई लड़का आठ घंटा पढ़ रहा है कोई पहली बार भी पढ़ना ही चालू किया उसको देखके आठ घंटा पढ़ेगा तो पढ़ा यह छोड़ देगा तो आप अपनी चंटा के हिसाब से देखिए कि आप कितना पढ़ सकते हैं अगर आपने एक एक घंटे को बना लिया कि हम एक घंटा पढ़ सकते हैं अगले एक हपते तक उसको सस्टेन रखिए जिम में कैसे करते हैं लोग पहले दिन उठा लीजेगा एक कुंटल तो हाट हो जाएगा तो वो धीरे धीरे टार्गेट सेट किजिए और अपनी चंटा को भी देखिए हर इंसान की चंटा अलग है कंगारू को देखके हाथी चलांग मारेगा पहर तोड़ के बढ़ जाएगा अब संदीर का मोटिवेशन देखके इसका मतलब क्या कि ट्रेन के आगे खड़ा हो जाएगा धगयल देंगे तुमको हाला कि यसा कर देते हैं लेकिन ऐसा करियेगा लोग नहीं छंता पता होना चाहिए आपके अंदर एंजाइटी हो रही है कि मैंने कर तो लिया है आप यह यह नहीं कह रहे है कि मैंने कुछ भी नहीं किया है फिर मेंको एंजाइटी हो रही है आप यह कह रहे हो मैंने काफी कुछ कर लिया है फिर भी एंजाइटी हो रही है कि कहीं कुछ छूट तो नहीं गया है तो बेसिकली आपको यह देखना है कि अगर आपके अंदर एंदर That means, you are a very good student. आप एक अच्छे स्टूडेंट हो. क्यों? क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट तो ऐसे हैं, उनको पढ़ने के नाम से एंजाइटी होती हैं. तो आपको एंजाइटी हो रही है कि मैंने पढ़ लिया. दिन में मानो 8 गंटे का आपने टार्गेट सेट किया और 6 गंटे पढ़ लिया, या मानो 8 गंटे भी पढ़ लिया, फिर भी एंजाइटी हो रही है कि मैंने 10 गंटे नहीं पढ़ा. तो ये तो अच्छी क्वालिटी है ना, ये तो एक ब्रिलियन स्टुडेंट की क्वालिटी है क्योंकि एंजाइटी उसी को होती है, जो केर करता है, जिसको परवा है, उसी की तो एंजाइटी होती है, जैसे मा को अपने बच्चे को ले करके एंजाइटी होती है, हसलो हसलो उसको अपने बच्चे को ले करके anxiety होती है थोड़ी सी भी तबित खराब होती है उसको anxiety होती है चाहे बच्चा ठीक भी है, डॉक्टर को नहीं होती है क्योंकि मां को उस बच्चे से प्यार है तो that means कि आप अपनी पढ़ाई को ले करके serious हो इस वज़े से आपके अंदर anxiety हो रही है which is normal जहाँ पर प्यार मुबबत होती है वहाँ पर थोड़ी बच्चा एंजाइटी तो होती ही है समझ रहे हूं ना मैं क्या कहना चाह रहा हूं आप लोग समझ रहे हूं ना मैं कहां जा रहा हूं जब वह किसी और से बात करती है तो अंजाइटी होती है सर आपकी स्टोरियम ने सुनी थी तो एक टाइम आया था जब आप गंगा किनारे जाके बैठ गये थे उस समय आपको कुछ समझ नहीं आ रहा था तो उस समय मतलब आपने ये डिसिजन कैसे लिया कि अब आगे नहीं यहां से वापस जाना है रास्ता ही नहीं था घर जाने के लिए अटलिस्ट नवे रुपे चाहिए थे जेव में 40 रुपे थे कैसे घर जाते हैं और हम गंगा की किनारे चुपचा बैठे बैठे हम कहीं कि अब बहुत टेंसन हो गया अब घर जाना चाहिए dire to अके मैं फ्रॉपे पाया में इतने कामयाठे नहीं हो पाई जतने के आप होए तो आपके अंदर ऐसा कुछ नदर है जो औरों के अंदर नहीं है तो वो मैं जानना चाह रहा हूँ कि वो ऐसा क्या था जहांसे कि आपका दिमाग यहां तक सोच पा रहा है कि मैं पूरे इंडिया में इतने बड़े लेवल का चेंज लेकर के आ सकता हूँ, एजुकेशन फिल में रेविलूशन लेकर के आ सकता हूँ, यह सोचना ही बहुत लोगों के बसका नहीं है, मेरी एक खुद की दिंग, अगर हमको आए, तो बहुत आगे जाओगे लाइफ में, एक वो होते हैं, जो यह सोचते हैं कि हमें सब कुछ मिल जाए, हमें कुछ भी करना ना पड़े, दूसरी कैटेगरी होती है लोगों की, जिनको जितना मिलता है, उसमें भी चोरी-चकारी करते हैं, या कोशिश करते हैं कि उससे कम दे सामने वाले को, जितना की हमें मिल रहा है तीसरी कैटेगरी होती है लोगों की, जो इनके जैसे लोग होते हैं, वो क्या करते हैं, वो यह सुचते हैं कि अगर मैंने किसी से एक रुपे भी लिया, देखा जाए तो दो-डाइसो रुपे कुछ भी नहीं होता है दो-डाइसो रुपे अगर मैंने लिया, तो कैसे उसको चारसो रुपे की वैल्यू दू? यह जो थिंकिंग है यही एक फर्क होता है, एक ऐसे इंसान में जो बहुत आगे निकल जाता है और उस इंसान में जो मीडियो कर रह जाता है आप अपने आपको अपने आपके उपर समय दीजे, उसको डेवलब कीजे जब आप अपने आपके उपर खर्च करते हैं, तो आने वाले समय में लोग गूगल पर आपको सर्च करते हैं क्या बात है? अपने अपने अपके बनाया है या ये कोई पुराना आपका वो है? बनते राता है इसे अपने बन जाता है आपके बनना सरे, कभी छुपा हुआ है चईना-ण благодар show कभी जाहता है यादे, कभी आपने सोचा हुगा होगा कभी कभी देपे यह जीज अए है, ενत् hart ऑथ चीज को, हमसा कग्यजी इस्टों संगथि ओम हालके एपने जाता यहोशे का मतलब हूंके लतुता है लोग कहते हैं कि सर नाम क्यों नहीं बताते हैं अपने हमारी एक ही सोच है कि जाने के बाद इस दुनिया से हमको मतलब एक चीज देना चाहते हैं इस स्टूडेंट्स को कि वो याद करें कि इस पैसे की भागदोर की दुनिया में हर कोई दोनों हाथ से लूटने में लगा है लोगा हाथ जाने के लिए यह सबको लगा है तो हर कोई को यह सोचना अचे कि था कोई इंसान जो इतने कम फीज में इतनी सिक्षा जो महंगी थी जो कमाने का रास्ता था उसको भी एकन्प कर दिए कि अब लोगों को अपनी फीज बढ़ाने दर लगता है कि यार लडका कम खांचर इतना लेने आप बुट बड़ का टीचर हो अगे कि खांचर के क्लीप है यह समय और समयधारी बहुत फरक होता है अगर समय रहते है समयधारी या गई तो इंसान कामियाब हो गया लिगादिग गर समय सला गया फिर समयधारी या फिर तो पेकार है तो सर मतलब अब दिखें अब एंटाइम पर दिखें? सबसें आप मेरी बात, नहीं समनेगे? नहीं समनेगे यही बता है, सर नहीं सर का मोटिवेशन जादे हो जाता है जब आप इस्ट्रगलिंग फेज में हैं, तो कम से कम चीजों को अपने उपर खर्च किए, यह जादे से जादे सीखने में खर्च किए, अगर आपको राजा बनने का सौक है, तो गुलाम की तरह मेहनत करना सीखिए, तब राजा बनने तब राजा बनने यह दूख, यह दर्द, यह सब तेरे अंदर है तू अपने बनाएं इस पिजड़े से बाहर निकल के देख, तू अपने आप में एक सिक अंदर है थैंक यू सो मच सर पर कमिंग, बहुत मज़ा आया मेरको आपके साथ में इंट्रैक करके, आम शूर आप लोगों को भी बहुत मज़ा आया होगा अपने होगा तक यू सो मज़ जी, आपके